ये फूलों वाले पौधे हैं जिनमें गुच्छों में फ्लावरिंग होती है। यदि आपके घर में धूप कम आती है तब भी आप प्राइम रोज़ यानी प्रिमुला अपने घर में लगा सकते हैं। इसकी फ्लावरिंग कुछ इस तरीके से गुच्छे में होती है, ज़्यादा केयर भी नहीं करनी पड़ती और कम धूप में भी ये पौधा सर्वाइव कर जाता है। अभी सर्दियों में यदि आप इसे लगाएंगे तो आने वाले बहुत लंबे समय तक ये आपके गार्डन में बना रहेगा। बहुत आसानी से ये पौधा ग्रो हो जाता है। यह है जेरेनियम, एक परमानेंट पौधा है और इसे कम धूप में भी आप लगा सकते हैं। जब अब अप्रैल के बाद धूप तेज हो जाएगी तो इसे आप शेडी में भी ग्रो कर सकते हैं। ये गुच्छों में फ्लावरिंग करता है। ये है अलाइजम। अलाइजम का जो पौधा है ये गुच्छों में फ्लावरिंग करेगा और अभी सर्दियों का ये बहुत ही अच्छा पौधा है। इसमें दो तीन कलर्स और भी आते हैं। आप एक गमले में नीचे बिल्कुल तारों की तरह बिछ जाएंगे, इस तरीके से आप इसे लगाएं और केयर भी कुछ ज़्यादा नहीं करनी पड़ती जैसे नॉर्मल सभी प्लांट की करते हैं। ये है रोज़ प्लांट। रोज़ तो आपको पता है सर्दियों का राजा है और ये परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है। एक बार लगाएंगे तो आप कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। ये है साल्विया। ये सालों भर पौधा ग्रो कर सकता है यदि आप थोड़ी सी केयर करें, लेकिन अभी सर्दियों में बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करेगा। आप इसे एक चॉइस ज़रूर रखिए अपने गार्डन में, ज़रूर इन पौधों को स्थान दीजिए। सर्दियों में केयर भी वैसे ही करनी है जो खाद डेली हम अपने सभी फ्लावर प्लांट को देते हैं वैसे ही देना है, पानी का ध्यान रखना है। यह है गजानिया। गजानिया एक ही गमले में इतने फूल खिलते हैं, आप देखो कितनी कलियां बनी हैं और जैसे ही सूर्य की किरण इस पर पड़ती है इसके पूरे फूल खिल जाते हैं। दो तीन दिनों के बाद ही इसके फूल मुरझाते हैं। केयर भी वैसे ही करनी है जैसे अपने सभी प्लांट के आप करते हैं। और सबसे अच्छी बात है इन सब के लिए बड़े गमले नहीं चाहिए। यह है लीलियम। लीलियम के एक ही ब्रांच पर पाँच छः कलियां बनती हैं, कुछ इस तरीके के लीलियम का पौधा होता है। और ये जितने भी मैं फ्लावर्स आपको बता रही हूँ ये सारे पाँच से आठ इंच के बीच के कंटेनर में ग्रो हो जाएंगे। इनके लिए आपको बड़े कंटेनर की ज़रूरत नहीं है। बालकनी में थोड़ी भी जगह है तो आप इन पौधों को स्थान दे सकते हैं। देखिए ये इतने बड़े गमले में परमानेंट पौधे की तरह आप ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है वर्बीना। वर्बीना भी गुच्छों में फ्लावरिंग करता है और छोटे से छोटे कंटेनर में भी ये फ्लावरिंग करना शुरू कर देता है। यदि आपके बालकनी में थोड़ी भी जगह है और दो तीन घंटे की भी धूप आती है तो आप इन पौधों को लगा सकते हैं, स्थान दे सकते हैं। कभी भी ओवर वाटरिंग नहीं करना है, सर्दियों में खासकर पानी का ध्यान रखना चाहिए। नेक्स्ट है गेंदा। गेंदे पर तो आज ही मैंने वीडियो शेयर किया है, आपको बताया है किस तरीके से गेंदे को आप प्रोपागेट कर सकते हैं। गेंदा एक परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है, लेकिन सर्दियों में ये बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करता है। गेंदे में कभी भी ओवर वाटर नहीं करना चाहिए, वरना ये पौधा फंगस का शिकार हो जाता है। छोटे बड़े दोनों ही कंटेनर में गेंदा लगा सकते हैं। नेक्स्ट जो पौधा है वह है पैंजी।
पेंजी को यदि आप अभी आप जनवरी में लगाएंगे तो फरवरी मार्च तक अभी इसमें अच्छे से फ्लावरिंग शुरू होगी, मतलब अभी इक्का दुक्का फ्लावरिंग हो रही है। ये सही टाइम है कि इसे आप लगाइए। ये भी छोटे कंटेनर में लग जाता है और आप देखिए कितने छोटे से पौधे में कितनी सारी कलियां बनी है। यह है डायंथस। यदि आपके घर में धूप कम भी आती है तो आप अपने डायंथस का पौधा लगाइए। ये परमानेंट पौधा है और कटिंग से लग जाता है। इसकी कटिंग आप चाहें तो बहुत सारी तैयार कर सकते हैं। देखिए कुछ इस तरीके से, और एक ही गमले में तीन चार कलर्स को जोड़कर लगा सकते हैं। यह है गुड़हल। गुड़हल हाइब्रिड हो या फिर देसी गुड़हल हो, आप सालों भर इसमें से फ्लावरिंग ले सकते हैं। गुड़हल पर कई सारे वीडियोस मैंने शेयर किए हैं। गुड़हल के पौधे को अभी सर्दियों में आप ज़रूर लगाएं, यानी कि हाइब्रिड गुड़हल बहुत आसानी से आपको मार्केट में अभी मिल जाएगा। यह है कार्नेशन। इसके बहुत सारे कलर्स आते हैं। कार्नेशन एक परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है और गुच्छों में फ्लावरिंग करेगा। केयर वैसे ही करनी है जैसे सभी प्लांट की कर। जितने भी ये फूलों वाले पौधे मैंने आपको बताए, इनकी थोड़ी सी आप केयर करेंगे तो ये परमानेंटली आपके गार्डन में बने रहेंगे। कभी भी ओवर वाटर ना करें। और कुछ पौधों को जिन्हें बताया उन्हें सेमी शेड में भी रख सकते हैं। अभी जब जैसे जैसे धूप मार्च के बाद तेज हो जाएगी, कुछ पौधे फुल सनलाइट के हैं जैसे गुड़हल वगैरह। पानी का ध्यान रखें और वर्मी कंपोस्ट एक चम्मच हर दस दिनों पे दे दिया करें।